प्रेंड्स आज हम आपके लिए एक और बटन होल पट्टी लेके आए हैं कि बटन होल कैसे बनाते हैं लॉंग वाला हमने इससे पहले अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड की थी उसमें हमने जैसे उल्टे-उल्टे फंदे दिखते हैं तो उल्टी-उल्टी लाइनों का बॉर्डर मतलब उस लाइन तो सी सीद्धी-सीद्धी बुणी थी उल्टी-उल्टी दिखी थी तो जब हमने वह बॉर्डर बनाया क्योंकि उसके लिए भी नीचे जो बॉडर होता है वह उल्टी-उल्टी लाइनों का होता है उसके साथ फिर बटन पट्टी भी वैसी ही बनती है खासकर बच्चों के तो जैसे जैन स्वेटर बुनते हैं, हम जैकड बुनते हैं, उसके साथ हम एक सीधा और एक उल्टा ऐसी बटन पट्टी बुनते हैं, लेडिस के कई कार्डीगर में हम ऐसी ही बटन पट्टी बुनते हैं, उसमें बटन होल कैसे बनाना है, तो उनी की फिर मैश पर हम एक बट बटन होल हमने बनाया है जो छे सलाईयों का है हमने छे सलाई इदर बनाई फिर शे इदर बनाई फिर बीज में जो बटन होल बन गया अगर आपका बटन भड़ा है थोड़ा और तो आपने क्या करना है आपने आट सलग्या बनानी है वह हम आपको बता देंगे कैसे बनानी है पहले तो हम यह बट्रपत्ती बनाएंगे जो इसमें जो यह पेले आती है यह देखियो चेन बड़ी सुन्धर सी बनके आती है इस नदेखिये Veter बनती है बहुत सुन्धर लगती है थो यह इस side का sweater अगर piece बुढेंगे तो उसके साथ ऐसी आएगी है ना अब कई हमारे viewers हैं वो कहते हैं कि जब हम इस side का बनाएगे इस side का तो हमने बना लिया तो ए आएगी अगर इस side का हम बुढेंगे तो जे बटन पटी की last वाली line आएगी और अगर हमने इस side का बनाना है पटी इदर रखनी है और इदर हमारा sweater बुना हुआ है बुना है हमने बॉर्डर भी बुना हुआ है और सीधा उल्टा है तो उसके लिए friend जे वाली आएगी जे लाएगी जे भी बहुत सुंदर बन दी है तो ऐसे आपने ये बनानी है अब दोनों तरफ की बता रहे हैं कि आपने लास्ट वाला सीधा जो मोटी सी चेन आती है वो कैसे आएगी ठीक है तो इसके लिए friends हमने पहले हम आपको जे बता दे कि हमने इस बॉर्डर को सीधे उल्टे को कैसे बनना है तो हम क्या करेंगे एक फंदा हम सीधा उतारेंगे ठीक है उसके बाद दूसरा फंदा हम सीधा बनेंगे दो फंदे सीधे होगे ठ्रेड अपनी तरफ करेंगे उल्टा फंदा बनेंगे ठ्रेड पीछे बॉर्डर बनेंगे जो हम सीधे उल्टे का बुंते हैं तो इसी सीधे उल्टे की ही फरमयाशाई है हमें कि बटन पट्टी में बिलकुल डिजाइनर भी नहों अल्ल लास्ट में हमने क्या करना है कि पीछे करना है इसको पीछे करना है दो फंदें फिर सीधे रखे हैं तो हम एक सीधा फंदा ऐसे ही इतार लेंगे जो सीधा फंदा है एक फली वाला इसको ऐसे उतारें जैसे iis iis एक्षन में ऐसे उतारिय चाहे ऊतारिय應該 इसको उतारना है पीडा मुने फिर जो लास्त वाला फंदा है उसको भूनने है इसे ठीक है पाभी झायते हैं इस की रॉंग साइट पर हमने फिर्स पंदा अब उल्टा दिख रहा है हमें तो तो हमने उल्टा ही उतारना है क्योंके wrong side है फिर हम इस जो उल्टा एक फन्दा हमने slip गिया था सीधा इसको हमने बुन लेना है उल्टा बुना थ्रेड पीचे किया आगे हमने जैसा जो फảoनना है सीधा उल्टा सीधा ilा सीधा उल्टा किसिए सुद्धा पुल्टा is सीधा कुशल पुल्टा और सीधा और अब इदर भी दो फंदे उल्टे आते हैं रॉंग साइड मैं तो हमने थ्रट अपनी तरफ करना है उल्टे संदे को बिना बुने उतारना है और लास्ट वाले उल्टे संदे को बुनना है ठीक day अब हम आते हैं इसकी यह राइट साइड में राइट साइड में जब आएंगे जै देखिए जै ऐसा फली बनेंगी और इधर भी ऐसी ही चेन मोटी चेन दिखती है और जो जो हमने बनाई है जो टोटल पता कितने बंदे हैं दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा, पंदरा पंदरा फंदो में हमने बटन पती बनाई है वैसे राजे मोसली बारा फंदो पे बनाते है मैक्सिमम बारा, बारा से उपर भी बना सकते है जब हमने बारा फंदे बनाने हैं तो दो फंदे हमने जे लिए 14 दो फंदे जे लिए तो हमारे 16 फंदे नहीं करने है हमने 15 फंदे लिए जे देखिए दो सीधे एक उल्टा एक सीधा उल्टा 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 और दो सीधे राइट से हमने ऐसे ही देखना है ठीक है एक बार और बताते हैं कि हमने कैसे बुनना है सीधा फंदा तो हम सीधा ही उतारेंगे बिना बुने सेक्ड फंदा हमने उल्टी साइड से उतारा था उसको हम सीधे को बुन लेंगे जब हमने स्टार्ट करना है बुन लिया फिर उल्टा बहुत बुना जाता है और बटन पट्टी भी बहुत बुनी जाती है स्वेटरों में कार्डिगन में जे उल्टा अगया सीधा उल्टा उल्टा आगये अब लास्ट में दो सीदे हैं फस्ट में भी दो सीदे हैं जे देखिये ऐसे आपने अपने फंदों को Remind viel करना अगर आपने इससे भी चौड़ी बनानी है बटन पट्टी तो आप स्तारा फंदे रखेंगे क्योंकि दो फंदे तो हमने रखने हैं तो उन्नी फंदे आएंगे ना फंद्रा दो फंदे और एड़ होंगे तब ही आएगा क्योंकि अगर उल्टे के साथ दो सीधे बनाएंगे तो दो फंदे एक्स्ट्रा और रखेंगे 15, 16, 17 फंदों में राजे फिर आप और चौड़ी बटन पट्टी बना सकते हैं तो हमने 15 रखे हैं जैनून है इतनी तो होती ही है बटन पट्टी होती है सब में तो एक उल्टा त्रेड पीछे किया अब हमने सीधा फंदा ऐसे ही बना है आब लूज हाथ जहां पे नहीं रखना है ठीक ठीक रखना है ना लूज ना टाइट अब इदर से जे रॉंग फंदा दिखता है तो हम इसको रॉंग उल्टा उतार लेंगे साथ फला फंदा भी उल्टा ही बुन देंगे तो दो उल्टे आगे थ्रेड पीचे किया ये सीधी फली जा रही है इसके साथ सीधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे फिर सीधा बुनेंगे उल्टा बुनेंगे सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा और दो उल्टे जे दो उल्टे बुने जाएंगे हाँ दो उल्टे बुनने नहीं है इसको हमने स्लिप करना है इस साइड में लास्ट में इदर भी लास्ट में सीधे फंदे को स्लिप करना है राइट साइड में और रॉंग साइड में उल्टे फंदे को स्लिप करना है और इसको बुनना है ठीक है अब आते हैं इसकी सीधी स्ल ना बता दिया है अब हमने बटन होल रख रहा है जे बटन होल जो हमने बनाया है जे छोटे से थोड़ा सा बड़ा सबसे स्वाल बटन से थोड़ा सा बड़ा बटन इसमें आएगा क्योंकि छे सलग्यों से बनाया है आगे हम आठ सलग्यों का बटन होल बनाएंगे थोड़ा स में और चोटा बटन है तो आप दो ही सलागियां मदद चार सलागियों में ही बन जाएगा तो हमने कैसे बनाया है वो हम आपको बताएंगे और इन दोनों में जो स्पेस की तरह रखना है वो आप अपने साब से देख लीजिए हमने दो चार छे आठ दस और बारा बारा सलाग के बाद हम बच्चों का बटन होल रखते हैं आप 14 सलागियां मनाईए और उसके बाद बटन होल रख सकते हैं तो हम आपको जहीं बता देते हैं सीधा फंदा तो हमने उतारना ही है बिना बुने इसको हमने सीधा बुनना है ठीक है उल्टा फंदा बुनना है सीधा फंदा वुरना है जहां हम बटन हो रखेंगे जो के पता रह चले के उल्टे फंदें पर रखा है हमने स्टार्ट किया सीधा हमने बुल लिया है जैसे सिद्धी सलाई हमारी फली सिद्धी दिखेगी अब किये हैं पंदे उन система हमने क्या चीन है दो चार छे साथ साथ फंदे हमने इदर रखे हैं इसका एक लॉजिक है जह देखिए जब हम बटन पट्टी का बटन हो रखते हैं तो जे स्पेस थोड़ी सी ज्यादा अच्छी लगती है अगर एंड में थोड़ा इदर रखेंगे तो जब हम बटन लगाकर इसमें लगाएं तो थोड़ा से खिचने से कई बार कई लेडी जा जैन्स का पेट होता है तो खिचने से ऐसे नजर आता है कुछ तो हम एक फंदा ज्यादा रखा है इस साइड तो जे अपने दिहार रखना है अब हम इसक जहां डवाइड कर लिए हैं फंदे आठ और साथ अब जहां से हम बार साईंगे अब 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 हम जहां नहीं जाएंगे क्योंकर हमने बटन होड को इसला भाले पीस को अलग से 6 लगिया हमने बनाई है अब हम 8 लगिया बनाएंगे तो हमने बहीज से वापस आजाना है उल्टा फंदा उतारा वीना मिना बुन यह ना courageous या बेना बुन नही गूता शीड़ा और जो दो गूते हैं एक स्लिप किया और एक भूल लिया है तो हमारी एक स्लाई है अब सैकंड स्लाई बुरहे गे ऐसे सीधा बुन लेगे बाकी हम बौडर बुरें तो हमारी ये सेकन्ड सलाई है और इसको हम बुल लेंगे तो हम इसको बुल लेंगे फिर उल्टा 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 उतारेंगे और इसको बुल लेंगे ठीक है अब आते है राइट साइड में राइट साइड में हम सीद्धा फंदा उतारेंगे इसको बुनेंगे उल्टा फंदा हमारी फोर्थ असलाई है जे देखिए हमने फॉर्थ स्लाई भूल ली है ठीक है अब हम अगर तो बटन फोल चोटा रखना है तो फॉर्थ स्लाई भी बहुत है अगर बड़ा रखना है तो आप सिक्स स्लाई बना सकते हैं इस फंदे को उतार लीजिए बिना बुने त्रेड बीचे कीजिए सीधा अगर तो हम कि अबश्फ्त स्लाई भून रहे हैं है उतारा और मुलिया अब हमारी स्क्कल स्लाई है दो भून लिया बॉर्डर भूना है जैसे बुनते आ रहे हैं बटन पrobeती पैसे कंद देखिए तो हमने च्छे सलाई बनाई है अगर इस से बड़ा बटन होर रखना है तो हम दो सलाई और बनाएंगे उल्टा फंदा जो दिख रहा है उतार लेंगे थ्रेड पीछे करेंगे और हमारी ये बटन पटी बन जाएगी तो हमारी ये सातमी सलाई है अब आते हैं इसकी आठमी सलाई पर जो फाइनल हो जाएगी उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा और सीधा तो हमारी कितनी सलाई होगी आठ दो, चार, छे, आठ जहीं से हम देख लेंगे आठ सलाई आपको नजर आएगी जे सलाई है ना इसके बाद जे देखिए दो, चार, छे, आठ आठ सलाई हमने बना ली है अब हम इस साइट को बनेंगे लेकन कैसे जे हमें फंदा पहले देखना है अगर तो उल्टा दिख रहा है तो जैसे हम उल्टे के लिए जाली डालते है ऐसे जाली डालेंगे लेकन हम आठ फंदे आठ सलाई आपको बना ली है तो हम एक बार तो इदर फंदा किया थ्रेड किया एक बार, दो बार और तीन बार तीन बार हम सलाई डालेंगे वो हम बताएंगे तीन बार thread को गमाएंगे तीन फंदे जैसे बनते हैं न ऐसे बनाएंगे तो हम बाद में बताएंगे कि इसको क्या करना है तो हमने उल्टा फंदा इसके साथ ही बुन लेना है बुन लिए इस साइड आए है तो ठीक है अब हम जो border है हमारा सीधे उल्टे का वो हम बनाएंगे अब सीधा बंदा हम उतारेंगे एक हम सीधा बुन लेंगे ठीक है तो एक सलाई हमने बना ली अब हमारी सेकंड सलाई है इसको हम बुनेंगे तो आठ सलाई ही हम इदर बुनेंगे लेकन कैसे ये देखिए राजे हमने सीधा फंदा बुनना है लास्ट वाला ये फली वाला सीधा बुनना है लेकर हम इस फंदे को इसके अंदर से उता लेंगे इस फंदे फली वाले फंदे को इसके अंदर से ऐसे फंदा नकाल लेंगे निकाल लिया फंदा निकाल कर हमने इसको बुनना है ठीक है जे हम आपको एक बार फिर बता देते हैं जो जे हमारा फंदा ऐसे दिख रहा था जे हमारा तीन बार हमने फंदा कुमाया था उसके अंदर से एक फंदा निकाल लेना है ऐसे जहां पर रखके इस फंदे को उपर से टपा देना है तो हमारे ये दो ऐसे ही फंदे बने रहेंगे जे और जे हमने नकाल लिया अब इसको हम सीधा बुनेंगे बुन लिया अब आते हैं हम इसकी wrong side पे जहीं से वापस आएंगे इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे और थ्रेड पीछे कमाएंगे और थर्ड सलाई बुनेंगे लास्ट वाला उतारा और बुन लिया अब ये राइट साइड ये रॉंक साइड है रॉंक साइड हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे एक उतारा एक बुना जो हमने बता दिया है आपको तो अब हमारी ये फूर्थ सलाई है हम सीधा फंदा नहीं बुनेंगे अभी इसी में से इसको निकाल लेंगे फंदे को और फिर इस फंदे को बुन लेंगे ठीक है अब हम इसके आते हैं रॉंक साइड पे फंदा उतार लेंगे बिना बुने और पट्टी बुनेगे फिफ्ट स्लाई अब आते हैं इसकी शिक्स स्लाई पे हाँ हमने जहां क्या किया है देखते हैं इस फंदे को हमने उतारना है लास्ट वाले को स्लिप करना है फिर इसको बुनना है अब शिक्स स्लाई है सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा अब हम इसी फंदे को फिर से इसमें से निकालना है ऐसे और इसको बुनन लेना है ठीक है एक स्लाई हमारी और आएगी क्योंकि आठ स्लाईया बना रही है तो जे हम सात्वी स्लाई बनाएंगे उतारा और सीधा बना अब एह हमारी फाइनल स्लाई आ जाएगी रॉंक साइड है एक उल्टा उतारा एक उल्टा बना सीधा उल्टा सीधा उल्टा अब एह लास्ट है एक बार फिर इसमें से नकाल लेंगे और इसको सीधा बुन देंगे सीधा बुन दिया अब हम पूरी स्लाईया से ही बनाएंगे वापस आ जाएंगे क्योंकि हमने आठ स्लाई बना ली है तो इसके साथ है अटैच हो जाएगा सीधा, तारा और बुन तो जे रॉंक साइड थी ये देखिए आब राइट साइड से हम आपको दिखाते हैं ये देखिए राइट साइड से ऐसा बन कर रैडी हो गया है बटन पट्टी होल जे भी बना है जे थोड़ा छोटा है जे थोड़ा बढ़ा है तो ऐसे ही आपने बढ़ते हुए जाना है हम दो तीन सलाई और बढ़ा कर आपको दिखाते हैं जे देखिए सीधी की सीधी फली है सीधा आया उल्टे जो बन गया है बटन होल वहाँ उल्टा आया नीचे भी उल्टा है उपर भी उल्टा है फिर हम आगे जो हमारा बौर्डर है उसको भून लेंगे पूरा सिधा उतारा और इसको तान लिए ऐसे आपने बनाना है और ऐसे बटन होल बनाते हुए आप फूरी बटन पट्टी बना सकते हैं और जो एक डिफ्रेंस है यह आपने अपने हिसाब से रखना है कि स्पेस कितनी रखनी है बटनों में तो उसी साब से आप बनाते हुए ज़िए फैसे आपने बटन पट्टी बनानी है ज़िए ऐसे हम देखेंगे तो एक उट्टा सिधा पूरा दिखेगा जेख अप पले स्पहरा प्रूम दिखेनी आपको साइट की सिदी जीन और जे बी अलग से दिखेगी तो ऐसे इधर से दिखेगी अगर आपने इस साइड की बटन पट्टी जैसे जहां से रखनी है तो ऐसी दिखेगी अगर आपने इदर को रखनी है तो वो भी हमने बता दी है और वो ऐसे दिखेगी ठीक है और आप ऐसे हराम से अब बना सकते हैं और जितना बड़ा बटन होल है उसी हैसाव से रखिये बटन होल आयेगा ऐसे आप बनाते हुए अपने लिए बटन होल बनाएगे जो के बन कर बहुत सुन्दर लगता है ठीक है अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और मुझे मीर है के हमारे जो व्यूर्स उल्टे सीथे में कह रहे थे उनको जे समझ आ गया होगा थैंक यू